आज हम बनाएंगे भरवा बैंगन। बहुत ही लाजवाब और टेस्टी रेसिपी है। आप एक बार इस तरह से भरवा बैंगन बनाकर देखिएगा। घर के सिंपल सामान से बनने वाला ये बहुत ही टेस्टी बैंगन आपको बहुत पसंद आएगा। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। भरवा बैंगन बनाने के लिए मैंने यहाँ 250 ग्राम छोटे वाले बैंगन लिए हैं। बैंगन को अच्छे से हमने धो लिया है। तो पहले हम इसके ऊपर का डंठल हटा देंगे और इसके ऊपर जो छोटे-छोटे कांटे लगे हुए हैं उन्हें भी हम इस तरह से साफ़ कर देंगे। और अब हम बैंगन के ऊपर दो कट लगा देंगे, ये देखिए इस तरह से। और इसे चेक कर लीजिए कि ये बिल्कुल क्लीन है कि नहीं। और बैंगन को काटते ही तुरंत पानी में डाल दीजिए। इसी तरह से हम सारे बैंगन काट कर तैयार कर लेंगे। बैंगन को मैंने पानी में डाल दिया है। तो चलिए अब हम इसके लिए मसाला तैयार करते हैं। यहाँ हमने डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर लिया है, एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ले लीजिए, आधा चम्मच के लगभग हल्दी पाउडर ले लिया है, एक चम्मच दरदरी पीसी हुई सौंफ ली है। सौंफ ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। आधा चम्मच आमचूर का पाउडर लिया है और स्वाद के अनुसार नमक ले लीजिए। अब इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये मसाले अभी सूखे हैं तो हम इसमें लगभग आधा छोटा चम्मच तेल डाल देंगे। अच्छे से तेल को मसालों में मिक्स कर दीजिए। अब हम इन मसालों को बैंगन में भरेंगे। तेल डालने से मसाले बैंगन में भरना आसान हो जाएगा। ये देखिए थोड़ा-थोड़ा मसाला ही भरना है, एकदम दबा दबा कर मसाला मत भरिएगा। ये देखिए इस तरह से हमें मसाला भरकर सारे बैंगन को तैयार कर लेना है। वैसे भी हम इसके लिए ग्रेवी बनाएंगे तो उसमें भी मसाले रहेंगे। बैंगन हमने तैयार कर लिए हैं। अब हम एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच के करीब तेल डालेंगे और इसे अच्छे से इसमें फैला लीजिए। गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो रखिएगा और सारे बैंगन कढ़ाई में डाल दीजिए। बैंगन को अच्छे से तेल में चला लीजिए। तो हम इस तरह से जब बैंगन को फ्राई करके ग्रेवी में डालते हैं तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। हम इसे ढक कर पकाएंगे और बीच-बीच में हर दो से तीन मिनट के बाद इसे इस तरह से चला दीजिएगा। बैंगन आधे से ज़्यादा सॉफ्ट हो जाने चाहिए। तो हमें बैंगन को फ्राई करते हुए लगभग दस बारह मिनट हो गए हैं और ये देखिए बैंगन आधे से ज़्यादा सॉफ्ट हो चुके हैं। बाकी हम इन्हें ग्रेवी में पकाएंगे। तो अब हम बैंगन को एक अलग प्लेट में निकाल लेते हैं। आप चाहें तो डायरेक्ट बैंगन को ग्रेवी में डाल सकते हैं, पर इस तरह फ्राई करके डालेंगे तो टेस्ट अच्छा आएगा। और अब हम सेम कढ़ाई में दो बड़े चम्मच तेल और डाल देते हैं। तेल के गर्म हो जाने पर हम इसमें एक तेज पत्ता डालेंगे। साथ ही हमने एक चम्मच जीरा लिया है। तो जीरे को पहले हम अच्छे से चटका लेते हैं और इसी के साथ हम इसमें लगभग एक चौथाई चम्मच हींग भी डाल देते हैं और इसे मिक्स कर लेते हैं। अब हमने यहाँ पर दो मीडियम साइज के बारीक कटे हुए प्याज लिए हैं।
अब हम प्याज को अच्छे से सॉफ्ट होने तक भुनेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम टू हाई कर दीजिए और इसे कंटिन्यू चलाते हुए भून लीजिए। प्याज जब सॉफ्ट हो जाएंगे तब हम इसमें एक टेबलस्पून अदरक लहसुन डालेंगे। मैंने चार से पाँच कली लहसुन की और आधा इंच अदरक के टुकड़े को क्रश करके ले लिया है। आप चाहें तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी इसमें डाल सकते हो। अदरक लहसुन को भी एक मिनट के लिए भून लीजिए ताकि इसका कच्चापन भी निकल जाएगा। अदरक लहसुन जब भून जाएगा तब हम इसमें सारे सूखे मसाले डाल देंगे। तो उससे पहले गैस की फ्लेम को लो कर दीजिए। मसालों में हमने यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर और हल्दी पाउडर लिया है। इन मसालों को हम अच्छे से भून लेंगे। गैस की फ्लेम को लो रखिएगा वरना मसाले जल सकते हैं। मसालों को हमने भून लिया है और अब हमने यहाँ दो टमाटर को पीस कर लिया है। आप चाहें तो टमाटर को बारीक कट करके भी ले सकते हो या टमाटर को कद्दूकस करके भी डाल सकते हो। अब हमें टमाटर को तब तक भूनना है जब तक कि इनके किनारों से तेल अलग नहीं हो जाता है। तो हम इसमें साथ के साथ नमक भी डाल देते हैं। नमक हमने बैंगन को भरते टाइम भी डाला था, तो ध्यान रखिएगा नमक आप अपने स्वाद के हिसाब से इसमें डाल दीजिएगा। तो बस अब हमें मसाले को अच्छे से भून लेना है। मसाला हमारा बढ़िया से भून गया है, इसके किनारों से तेल निकलने लगा है। अब हमने यहाँ पर एक टेबलस्पून भुनी हुई मूंगफली का पाउडर लिया है। मूंगफली को बस हमने ड्राई रोस्ट किया, उसके बाद उसके छिलके हटाकर मिक्सर में पीस लिया था। आप चाहें तो इसकी जगह काजू को पीसकर भी इस्तेमाल कर सकते हो, जो आपको पसंद हो। अब हम मूंगफली के पाउडर को भी एक मिनट के लिए भून लेंगे। ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भून गई है और अब हम इसमें लगभग डेढ़ से दो कप पानी डाल देंगे। पानी थोड़ा अच्छे से ले लीजिएगा क्योंकि अभी हमें इसमें बैंगन को भी पकाना है। तो थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर देखिए, आपको जितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप इसमें पानी डाल दीजिएगा। थोड़ा पानी और डाल देती हूँ और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पानी में तुरंत ही उबाल आना शुरू हो जाएगा। अब हम इसमें आधा चम्मच के करीब गरम मसाला और एक चम्मच कसूरी मेथी को इस तरह से क्रश करके डाल देंगे और कसूरी मेथी गरम मसाला को ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और अब हम इसमें सारे बैंगन डाल देंगे जो हमने फ्राई करके रखे थे। एक बार आप भरवा बैंगन इस तरह से बनाकर देखिएगा, बनाने में आसान होने के साथ-साथ ये खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो चलिए अब हम बैंगन को अच्छे से ग्रेवी में मिक्स कर देते हैं और अब हमें ढक कर इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर तब तक पकाना है जब तक कि बैंगन सॉफ्ट ना हो जाए। बीच-बीच में इसे चला दीजिएगा तीन चार मिनट के बाद। और ये लीजिए हमारे भरवा बैंगन बनकर बिल्कुल तैयार है।
बीच बीच में हमने इसे चला दिया था, लगभग पंद्रह मिनट इसे पकाया है। बहुत ही टेम्पटिंग दिख रहा है। तो बस इसमें हम हरा धनिया डालेंगे, मिक्स करेंगे। गर्मा गर्म सब्जी को रोटी, पराठा, चावल किसी के भी साथ सर्व कीजिए। तो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और ट्राई करने के बाद अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।